हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपकी दोस्ट डॉक्टर फारज जहां अप्स्टिटीशन गाइन गाइनेपोलजिस्ट अल्टरसोनलोजिस्ट आग मैं आपको बताने वाली हूं कि कैसे आप फैट टू फिट ट्रांसफॉर्म हो सकते हैं सिर्फ पांच चीजों का आपको ध्यान अगर आप इन पांच चीजों पर ध्यान रखेंगे तो सिर्फ आप चार हफ्ते दीजिए अपने आपको आप अपने आप में ट्रांसफॉर्मेशन महसूस करें तो सबसे पहली चीज है इसमें डाइट डाइट के लिए आपको ग्रीन वेजटेबल फ्रेश फ्रूट्स खा आपको अपनी कैलरी काउंट करके उसको प्रॉपर अवांट में में उसमें ग्रीन वेजटेबल और फूट्स रखने हैं दिन भर में एकाद रूटी आप ले सकते हैं दो कटोरी दाल ले लिजे और बाकी आप सेकेंड चीज आती है इसमें पानी वाटर इंटेक वाटर इं माली जे आपका वेट जो है 50 गेजी है तो आपको अट लीस्ट 2.5 लीटर पानी पर दे लेना है जिसे आप सुभा में सबसे पहले कम से कम चार ग्लास ले लिजे उसके बाद में बाकी आप सोने से 2 गंटे पहले तक उस पूरे अमांट को निप्टा दीजे सोने से 2 गंटे बिए जोड़र आपको वाटर इंटेक की ज़ुरत है किसी फ्रम में ले सकते हैं आप जाहे सिह डूड़ talk ौकी अजर थो पानी ले लिजिए या फिर नीव्यों पानी ली ले सकते हैं किसी भी खि़ीरा भी मेंसमें 90 परसेंट बाडर होता है तो वो भी Workers छेंट के लिए डेली exercise करनी बहुत जरूरी है आप अपने चाल हथे में अपने आपको आपनी बॉड़ी को जो फैटी हो गई है डिस बैलेंस हो गई है फिगर सब कुछ तो वो सब आपकी एकदम बैलेंस में आ जाई है जस्ट इन फॉर विक्स यू फिल दिफरेंस इन यूर फीजीक यूर आउटपूट यूर एनरजी लेवल नेक्स्ट आता है स्लीप साइकल स्लीप एट लीस्ट आपको सेवन तो एट आवर स्लीप पर दे बहुत जरूरी है 90-90 मिनट के दो स्लीप साइकल आपको बहुत जरूरी है इसना अगर नहीं होगा तो यह में जो है नेंद ही होती है जिस टाइम हमारी पुरी बोड़ी का रिपेयर हो रहा होता है और बाकी जो हमारे दिन भर की मेमोरी होती है काम की होते है वो सब हमारी अपनी जगे अपना फिट होती है सेटिंग होती है दिमाग में फिफ्ट एंड लास्ट बट नौर प्लीस्ट इस ब्रेन के लिए जो आप फूड देते हैं जैसे आप बोड़ी को खाने के लिए खाना चाहिए इसी तरह आपको ब्रेन को भी एक डाइट चाहिए उसके लिए सबसे अच्छी डाइट होती अच्छी बुक्स पढ़ना सेल्फ हेल्फ बुक या किसी अच्छे लीडर की बायोग्रैफी और आजकल तो बहुत सारे ऐसे एप आप आगए हैं आप सिर्क मुबाइल पे आप ओटो बायोग्रैफी और बहुत सारी सेल्फ हेल्फ बुक सुन सकते हैं तो डेली आपको ब्रेन को भी एक डाइट डेली है जो आपको माइंड सेट इंप्रूफ करें जो डेली आपको एक नया परसन बनाए, बेटर परसन बनाए you should compete with yourself तुम्हें अपने आप से ही compete करना है और अपना ही better version बनना है और इसमें आपको अच्छी books बहुत help करती है तो आज मैंने ये 5 चीज़ें आपको बताई हैं जिससे आप अपना better version बन सकते हैं better to fit transform हो सकते हैं मिलते हैं किसी और वीडियो में कोई और information better information के साथ में आपके लिए तब तक के लिए बाई